नमस्कार, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि झारखंड राज्य फसल राहत योजना लागू हो गई है। इसके अंतर्गत में आप जो है वो इसका लाभ उठा सकते हैं। और अभी मैं आपको ट्विटर हैंडल दिखा रहा हूं IPRD झारखंड का, जो कि झारखंड का सूचना एवं जनसंपर्क विभाग का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। आप ब्लू टिक यहाँ पर देख सकते हैं, इसका मतलब ये वेरीफाइड ट्विटर हैंडल है, ये बिल्कुल सही है। यहाँ से आपको सरकार की जितनी भी कार्य होती हैं या जितनी भी होने वाली होती हैं वो सारी ट्वीट यहाँ से आपको मिलती है। तो जब आप इसके ऊपर आएंगे, मैं यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर दे रहा हूँ। इसे डीसी खूंटी ने जो है, खूंटी जिला के जो डीसी है उन्होंने इनको ट्वीट किया हुआ था और बाद में फिर इसे आईपीआरडी ने रीट्वीट किया हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि झारखंड में झारखंड राज्य फसल राहत योजना लागू हो गई है और इसका लाभ उठाने के लिए आपको जो है वो इस वेबसाइट पर आना है और इस वेबसाइट पर जो है आ करके आपको अपना आवेदन ऑनलाइन कर देना है। और ऑनलाइन की तिथि इसमें लिखी हुई है 15 सितंबर 2022 तक। ये खरीफ फसलों के लिए जो है वो ऑनलाइन आवेदन की तिथि है। मतलब आपको पता ही होगा कि खरीफ फसल जो है वो जो वर्षा ऋतु में बोई जाने वाली फसल होती है उनको खरीफ फसल कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है वो दो फसलों का बीमा हो रहा है, एक धान का और दूसरा मकई का। तो आप इन दोनों का जो है वो ऑनलाइन कर सकते हैं, धान और मकई दोनों का। और दोनों के लिए जो अंतिम डेट है वो 15 सितंबर 2022 है। जब आप इस पोस्टर को देखेंगे, ये जो फोटो है ये फ़ोटो काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें जो है वो हर बातों को बताया गया है। तो अब मैं आपको इसी फ़ोटो को थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रहा हूँ। मैं सबसे पहले इस फ़ोटो को सेव कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए, मैंने इस फ़ोटो को जो है वो ओपन किया हुआ है और मैं अब इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ। इसमें जो जो बातें लिखी हुई है, झारखंड राज्य फसल राहत योजना मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा लागू किया गया है और योजना में शामिल होने की जो प्रक्रिया है वो आप इस वेबसाइट पर जाकर के स्वयं पंजीकरण कर सकते हैं, या अगर आप खुद अगर आपको कंप्यूटर या मोबाइल का नॉलेज नहीं है तो वैसी स्थिति में आप अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र में जाकर के करा सकते हैं। इसके लिए आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए? आधार संख्या, मोबाइल नंबर, बैंक खाता और ज़मीन का करंट रसीद अथवा राजस्व रसीद जो भी हो। वंशावली जो है वो मुखिया, ग्राम प्रधान, राजस्व कर्मचारी, अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत होना चाहिए। सरकारी भूमि पर जो लोग खेती करते हैं उनके लिए जो है बंदोबस्ती पट्टा चाहिए और जो एक फॉर्म है वो फॉर्म भी चाहिए। अगर रैयत है तो रैयत वाला फॉर्म और बटाईदार है तो बटाईदार वाला फॉर्म। और इसके अलावा बटाईदार होने पर आपको एक सहमति पत्र भी आपको देना होगा और साथ में पंजीकृत किसानों को चयनित फसल की बुआई का रकबा का पूर्ण विवरण देना होगा, यानी आपने कितने क्षेत्रफल पर कितना एकड़ में आपने फसल की बुआई की है वो भी आपको बताना होगा। तो आप देख सकते हैं वो सारी चीज़ें जो जो इसमें लगेंगी वो सारी चीज़ों का विवरण यहाँ पर आपको दिख गया। इसके अलावे यहाँ पर आप एक और चीज़ देख सकते हैं कि खरीफ फसल जो है वो दो फसलों का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, धान का और मकई का, और इन दोनों में ही ऑनलाइन का जो आखिरी डेट है वो 15 सितंबर 2022 है। तो आप 15 सितंबर 2022 तक ऑनलाइन आवेदन करा ही लें। आवेदन कौन-कौन व्यक्ति करा सकता है? सभी रैयत और बटाईदार किसान। रैयत मतलब जो ज़मीन का मालिक है, मतलब ज़मीन जिनका है, और बटाईदार मतलब अगर आप बटाई पर खेती करते हैं तो भी आप इसके लिए योग्य हैं। आवेदक को यानी जो किसान है उनको झारखंड राज्य का निवासी होना चाहिए, 18 साल से ज़्यादा उम्र होना चाहिए, उनके पास वैलिड आधार नंबर होना चाहिए और कृषि कार्य करने से संबंधित वैध भूमि दस्तावेज होना चाहिए, यानी उसके पास जो है वो ज़मीन का पर्चा वगैरह या आ, कम से कम अगर करंट रसीद हो जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो पर्चा वगैरह ये सब उनके पास होना चाहिए। कम से कम 10 डिसमिल ज़मीन होना चाहिए और अधिक से अधिक 5 एकड़ तक होना चाहिए, यानी 10 डिसमिल से 5 एकड़ तक ज़मीन होना चाहिए। और सभी किसानों के लिए ये स्वैच्छिक है, इसमें आपको रजिस्ट्रेशन कराना ही है, ये अनिवार्य नहीं है। आवेदक किसानों को अपना संख्या बायोमेट्रिक्स प्रणाली द्वारा प्रमाणित करना होगा, मतलब उन सबों को जो है वो अपना जो भी आवेदन संख्या है वो सारा का सारा उनको जो है वो प्रमाणित करना होगा। अब इसी पोस्टर के अगर हम नीचे में आते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, किसान भाइयों बहनों को अब नहीं है घबराना, क्योंकि हेमंत सरकार लेकर आई है झारखंड राज्य फसल राहत योजना और खरीफ फसल मौसम में 2022 हेतु निबंधन एवं आवेदन प्रारंभ हो चुका है और आवेदन की अंतिम तिथि है 15 सितंबर 2022। तो आप बिना विलंब किए हुए 15 सितंबर 2022 तक इसमें आवेदन कर ही दें, अन्यथा आप जो है वो बड़ी लाभ से वंचित रह जाएंगे, क्योंकि इसमें जो है वो काफ़ी ज़्यादा आपको पैसे मिलने वाले हैं। इसके ऊपर मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ था कि आपको कितना एकड़ पर कितना रुपया मिलेगा, इसके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है। आप हमारे चैनल पर जाइए, जाकर के खोज लीजिए, आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ। और अगर आपको कोई सवाल है, कोई परेशानी हो रही है इस योजना में ऑनलाइन कराने में या अन्य किसी चीज़ को लेकर के, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और हो सकता है कि आपके लिए मैं अलग से वीडियो भी लेकर के आऊँगा आपके कमेंट के आंसर को लेकर के। कई काफ़ी सा, काफ़ी सारे वीडियो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी बनाए हुए हैं आपके क्वेश्चन के आंसर के ऊपर, तो मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।